आज की जो रेसिपी लेकर आई हूँ उसमें ना तो चीनी की ज़रूरत है, ना गुड़ की, ना मिश्री की। तो इसमें जो चीज़ें हैं ना उसमें नेचुरल मिठास है, इतनी अच्छी है। और ये इसमें जितनी चीज़ें पड़ने वाली हैं उनके इतने सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं जिसकी कल्पना भी आप नहीं कर सकते। इतने सारे हेल्थ बेनिफिट्स हैं और जो बच्चे चीज़ें ऐसे नहीं खाते वो इन लड्डुओं के ज़रिए फटाफट से खाने वाले हैं। और यही तो हमको चाहिए कि हम अपने परिवार को हेल्दी से हेल्दी खिला सके। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं इन पौष्टिक लड्डुओं को। इसके लिए देखिए मैंने क्या-क्या लिए, बहुत सारे शीट्स लिए हैं। पहले तो जितने ज़्यादा ज़्यादा आपको मिल जाए आप उतने ज़्यादा इस्तेमाल कर सकते हैं। इसमें कद्दू के बीज हैं, सूरजमुखी के हैं यानी कि सनफ्लावर, और इसमें मगज के बीज हैं, इसमें alsi बहुत ज़्यादा पड़ा है। उसके साथ साथ मैंने इसमें यहाँ तिल भी है इसमें, और बहुत जितनी ज़्यादा आप चीज़ें आपको मिल जाए ना, आपको काला तिल, सफ़ेद तिल दोनों। और मैं देखिए तिल थोड़ा सा वन टेबल स्पून इसमें और बढ़ा दूंगी, और भी इसमें चीज़ें बढ़ाएंगे। जिन चीज़ों की क्वांटिटी आपको ज़्यादा रखनी है आप ज़्यादा भी रख सकते हैं। तो सबसे पहले इन सारे बीजों को क्या करना है, हमको ड्राई रोस्ट करना है। घी का इस्तेमाल बिल्कुल भी नहीं करना है। जी हाँ, सही सुना, ड्राई रोस्ट करना है बिना किसी घी तेल के। तो देखिए ये सारे बीज ना चटकने लगेंगे और तभी हम इसमें तो एक टेबल स्पून के करीब मगज के जो बीज होते हैं यानी कि खरबूजे के, वो और डाल देंगे। ये सारी चीज़ें बहुत हेल्दी होती हैं। हम ऐसे कहें कि हम रोज़ एक चम्मच खा लेंगे कद्दू के बीज तो हम नहीं खाते, बहुत आलस आता है। लेकिन हम इन लड्डुओं को बना के रख लेंगे ना। देखिए मैं सब तरीके के दिखा देती हूँ। पहले वाला जो था ये मगज का बीज था, और फिर मैंने सनफ्लावर का रखा है, और उसी के साथ साथ जो ग्रीन वाला है वो कद्दू का है यानी कि पंपकिन सीड। बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट्स होते हैं। alsi के बीज बहुत छोटे हैं इसलिए मैंने आपको अलग से करके नहीं दिखाए। alsi के बीज हमारी हेल्थ के लिए बहुत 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 ज़्यादा न्यूट्रिशियस होते हैं। कहते हैं बच्चे हो बड़े हो सबको इनकी डाइट में शामिल करना चाहिए। और देखिए देखते ही देखते मैंने कितने अच्छे से इनको ड्राई रोस्ट कर लिया है। alsi के बीजों में vitamin, omega three fatty acid, fibre से भरपूर होती है alsi, सेहत के लिए बहुत फ़ायदेमंद होती है। उसी के साथ साथ कद्दू के बीज जो होते हैं एनर्जी लेवल को बहुत ज़्यादा बढ़ाते हैं, हार्ट को बहुत ज़्यादा हेल्दी रखते हैं। और देखिए अब उसी सेम कढ़ाई में मैंने क्या किया था, यहाँ पे थोड़ा सा मैंने आ, देसी घी लिया है और उसमें गोंद फ्राई करेंगे। गोंद कहते हैं हड्डियां मजबूत करती है, हमारी सेहत के लिए बहुत अच्छी होती है। आफ्टर प्रेगनेंसी भी gond ke laddoo ये सब बहुत खिलाए जाते हैं बॉडी को हील करने के लिए, ताकत देने के लिए। तो देखिए मैंने यहाँ पे गोंद को फ्राई कर लिया है और ये फटाफट से फूल जाती है। तो बस देसी घी जब गर्म हो जाएगा तब इसको फ्राई कर लेना है और इसको साइड करके रख लेना है। अब एक ही कढ़ाई लूँगी, जहाँ तक कि मैंने अपनी हर रेसिपी में ये चीज़ बताई है। कुछ लोग इसलिए नहीं बनाते कि बहुत बर्तन निकलते हैं, बाज़ार से ले आएंगे, लेकिन बाज़ार में इतना हेल्दी आपको नहीं मिलेगा, कोई आपको इतने प्योर इंग्रेडिएंट नहीं देगा। तो क्यों ना हम घर में ही बनाएं अपनी फैमिली के लिए। तो देखिए सेम एक ही कढ़ाई ली है, जैसा कि मैं हमेशा बोलती हूँ कि एक ही बर्तन में सारी चीज़ें बन सकती हैं। तो मैंने सेम कढ़ाई पैन लिया है और उसमें ही मैंने वन बाय वन आपको सीक्वेंस दिखा रही हूँ। मैंने अभी यहाँ काजू बादाम को ऐड किया था सबसे पहले। थोड़ी देर यहाँ पे लो फ्लेम पे भूनने के बाद मैंने यहाँ पे पिस्ता और अखरोट डाल दिए हैं। ये सारी चीज़ें बच्चे खाएंगे ना तो दिमाग कितना तेज़ होने वाला है उनका, आप समझ सकते हैं। अखरोट बहुत ज़्यादा हेल्दी होता है, बादाम के बेनिफिट्स हैं, हर एक चीज़ इसमें ऐसी है जो हमारी सेहत के लिए बहुत ज़्यादा अच्छी है। वैसे भी अब हल्की हल्की सर्दियाँ पड़ने लगी हैं, सर्दियाँ आ रही हैं तो क्यों ना ये लड्डू बना के रख लिए जाए, बच्चों को एग्ज़ाम टाइम खिलाए जाएँ। उनको भाई बहुत एनर्जी की ज़रूरत होती है, पौष्टिक चीज़ों की ज़रूरत होती है, उन पर कितना लोड पड़ता है एग्ज़ाम टाइम और रेगुलर स्टडीज़ में भी। तो देखिए बस इसीलिए ये सारी चीज़ें हमको प्रिपेयर करके पहले से रखनी है। तो यहाँ पे मैंने किशमिश को फ्राई कर लिया है और गैस का फ्लेम लो ही है। काजू बादाम पिस्ता अखरोट साइड कर लिए थे। उसके बाद इसी में मैंने उसी बचे हुए मैंने देसी घी में सारी किशमिश को फ्राई कर लिया है। बहुत ज़्यादा इसको नहीं फुलाएंगे, फटाफट से सारे काम करेंगे। अब इसमें मैंने एक कप के करीब सेम मेजरमेंट ले रही हूँ एक ही बाउल से मैं, उसमें मैंने उतने ही मखाने ऐड कर दिए हैं। अब बस इसी बचे हुए देसी घी में हमको मखाने को भी अच्छे से फ्राई कर लेना है। और देखिए मखानों में जितना भी पैन में हमारा देसी घी था, मखाने ने अच्छे से यहाँ पे आ, सारा सोक कर लिया है। और देखिए मखाने भी हमारे अच्छे से फ्राई हो गए हैं, इनको भी साइड कर लेंगे। अब देखिए यहाँ पे कोई भी कढ़ाई जो हमारा पैन है बिल्कुल ड्राई है। अब इसमें हम क्या करेंगे, डेसिकेटेड कोकोनट का। अब मेरे पास डेसिकेटेड कोकोनट अवेलेबल था इसलिए, वरना आप नॉर्मल खोबरा जिसको कुछ लोग बोलते हैं, नारियल बोलते हैं, फटाफट से उसको कद्दूकस करके ड्राई रोस्ट कर ले। अब डेसिकेटेड था, बहुत जल्दी जलने लगता है नारियल, तो मैंने फटाफट से एक दस बीस सेकंड उसको भूना और किनारे करके रख लिया। और जो बीज हमने पहले साइड करके रखे थे, आप देखिए सब अच्छे से ठंडे हो चुके हैं। इसको हाथ से मसल रही थी तो ये टूट रहे थे। अब मिक्सी के जार में इन सबको अच्छे से हमको क्या करना है, दरदरा पीसना है। किसी भी चीज़ का पाउडर नहीं बनाना है। जब खाते समय क्रंच आएगा तो बहुत अच्छा लगेगा। तो देखिए ये जितने भी तरीके के बीज लिए थे उन सब का दरदरा पाउडर बन के रेडी है। इसी तरीके से वन बाय वन हमने जो जो चीज़ें अभी प्रिपेयर करी हैं उन सब का पाउडर बना के हम रेडी कर लेंगे, यानी कि दरदरा पाउडर, इनको दरदरा पीसना है, बहुत ज़्यादा बारीक नहीं करना है। मखाने को भी इसी तरीके से कर लिया। मखाने बहुत एनर्जी देते हैं बच्चों को, तो आप ऐसे भी ड्राई रोस्ट करके या घी रोस्ट करके भी दे देंगे और वो खाएंगे तो उनको वैसे भी अच्छा लगेगा, बड़ों को भी अच्छा लगता है। तो आप करके रख सकते हैं। बच्चों दौड़ते भागते हैं, जो बहुत छोटे बच्चे होते हैं, मैं उनकी बात कर रही हूँ, तो उनको एनर्जी देने के लिए बहुत सही तरीका है ये। और जितनी किशमिश थी मैंने डायरेक्ट डाल दी है, इसको पीसेंगे नहीं। और बाकी के जो ड्राई फ्रूट थे उनको देखिए मैंने कितना दरदरा पीसा है, आपको दिख रहा होगा। बहुत बड़े-बड़े पीसेस भी हैं इसमें बीच में, जब लड्डू खाएंगे ना बीच में आएंगे तो बहुत अच्छे लगने वाले हैं ये। और इसी स्टेज पे मैंने आधी गोंद डायरेक्ट डाल दी है और आधी को मैं हल्का सा, आप चाहें तो हाथ से भी क्रश कर सकते हैं, मैंने इसको मिक्सी में पीस के डाला है।
तो देखिए ये सारी चीज़ें के साथ साथ मैंने अपना डेसिकेटेड कोकोनट भी यहीं पे डाल दिया था। अब इन सबको मिक्स कर लेंगे, एक बढ़िया सा मिक्स देंगे। अब ये लड्डू ऐसे तो बंधने वाले हैं नहीं, और मैंने आपको बोला कि मैं इसमें गुड़ नहीं डाल रही, चीनी नहीं डाल रही, मिश्री नहीं डाल रही और कोई आटा भी नहीं डाल रही। मैं आज बहुत ही रिच लड्डू बनाने की को, की कोशिश कर रही हूँ आप सबको दिखाने की। और इसके साथ साथ मैंने यहाँ पे थोड़ा सा जायफल भी घिस दिया। भाई मैंने बताया ना सर्दियाँ आना शुरू हो गई हैं, मौसम चेंज होता है तो सर्दी जुकाम हो जाता है, तो ये जायफल थोड़ा सा इसमें डाल देंगे ना एक दो चुटकी घिस के, तो ये हमको इन चीज़ों से भी दूर रखेगा, हमको फिट रखेगा, हमको हेल्दी रखेगा। बस इसलिए बहुत ज़्यादा नहीं डालना है आपको, एक दो चुटकी के करीब इसमें कद्दूकस करके डाल देना है। आपके पास पाउडर है तो आप डायरेक्ट डाल सकते हैं। देखिए लड्डू थोड़े तो बंध रहे लेकिन पूरे तो बंधेंगे नहीं। अब चलते हैं और हेल्दी बनाने के लिए। देखिए मैंने यहाँ क्या किया है, खजूर लिए हैं यानी कि डेट्स। एक चम्मच देसी घी ले लिया था, खजूर के बीज अलग कर दिए, बारीक बारीक चॉप कर लिया है। रुकिए, कोई ज़रूरत नहीं है मिक्सी में पीसने की। क्यों मिक्सी का काम बढ़ाना है हमें, ना ही इसको पीसना है, ना ही इसमें दूध डलेगा, ना ही मलाई डलेगी, ना ही पानी डलेगा। इसको ऐसे ही हमको पकाना है। गैस का फ्लेम लो है, जब इसको घी के साथ भूनेंगे ये बिल्कुल सॉफ्ट हो जाएगा। जी हाँ, कुछ लोग क्या करते हैं इस स्टेज पे ही गलती कर देते हैं। क्या करते हैं, दूध डाल देते हैं, जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा, थोड़ा सा पानी डाल देते हैं, जल्दी सॉफ्ट हो जाएगा। हाँ बिल्कुल हो जाएगा, लेकिन उसकी शेल्फ लाइफ कम हो जाती है। थोड़े टाइम बाद आप देखेंगे कि उसमें फफूंदी लग गई है। जी हाँ, अगर आप ये सारी चीज़ों को बहुत अच्छे से रोस्ट करेंगे, फ्राई करेंगे तो कभी भी इसमें फफूंदी नहीं लगेगी। ये लड्डू आप दो तीन महीने तक भी स्टोर करके रख सकते हैं। देखिए इसी के साथ साथ मैंने यहाँ पे एक दो चम्मच के करीब यहाँ पे खसखस डाली। खसखस ना जिनको नींद की प्रॉब्लम हो जाती है, कभी-कभी नींद अच्छी नहीं आती, वो भी उस चीज़ में भी ये बहुत हेल्प करती है। तो देखिए यहाँ पे मैंने खसखस का इस्तेमाल किया है और इसको इसको पॉपी सीड्स भी बोलते हैं कुछ लोग अगर नहीं जानते हैं तो। बस जैसे ही ये बिल्कुल सॉफ्ट हो गया था ना, देखिए बिल्कुल अच्छे से सॉफ्ट हो गया, मैंने ये इसमें डाल दिया अपने मिक्सचर में, बाकी का जो हमने पाउडर बना के रखा था। अब इन सबको हल्के हाथों से, क्योंकि भाई खजूर तो अभी गर्म है ना, तो हल्का हल्का मैश करते हुए जब खजूर को पूरी तरीके से हम ड्राई फ्रूट के साथ, पाउडर के साथ मैश कर देंगे तो कुछ इस तरीके का आपका मिक्सचर बन के रेडी हो जाएगा। अब आप लड्डू बांधेंगे तो फटाफट से आपके लड्डू बंध जाएंगे। और देखिए इसमें नेचुरल मिठास है, ये लड्डू बहुत ज़्यादा टेस्टी बनते हैं, बहुत सारे हेल्थ बेनिफिट हैं। अगर आप रोज़ एक लड्डू खाते हैं ना तो मेरी गारंटी आप खुद को फिट रख सकते हैं। जोड़ों में दर्द, कमर दर्द, इस तरीके की नींद ना आना, तो बहुत सारी चीज़ों में आपको बहुत ज़्यादा बेनिफिट मिलने वाले हैं इन लड्डुओं के। तो फटाफट से इन लड्डुओं को बांध लूँगी और आशा करती हूँ आपको ये रेसिपी अच्छी लग रही होगी, मैं आपको प्रॉपर समझा पा रही होंगी, एक्सप्लेन कर पा रही होंगी। फिर भी आपका कोई भी डाउट होता है किसी भी चीज़ को लेके, इंग्रेडिएंट को लेके, तो आप प्लीज़ मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा। मैं ज़रूर कोशिश करूँगी आपका रिप्लाई करने की और मैं सारी चीज़ों की इंग्रेडिएंट का डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको पूरी डिटेल दे दूँगी। तो वीडियो पसंद आया हो तो लाइक शेयर कमेंट करना बिल्कुल ना भूलें। Thank you.